हेलो बच्चों, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल जिसका नाम है hundred percent knowledge with success में। देखो, हमारे पास कल बीएससी सेकंड ईयर में बात चल रही थी d-block की। किसकी बात चल रही थी? d-block की, d-block तत्वों की बात चल रही थी। अब हम आगे की बात करेंगे। देखो, मैंने आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में बताया था, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बताया था। अब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है वो मैंने आपको सारा कुछ बता दिया था। और d-block के जो एलिमेंट है प्रथम संक्रमण श्रेणी, उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास मैंने आपको बताया था। अब देखो, यहाँ पे कुछ क्वेश्चन बनते हैं हमारे पास, मेरे पास है क्वेश्चन है, वो मैं आपको सॉल्व कराता हूँ। जैसे एक क्वेश्चन मेरे पास है, ये क्वेश्चन है कि क्रोमियम तथा कॉपर, क्वेश्चन देखना ये आता है एग्जाम में, क्रोमियम तथा कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास three D five four S one तथा three D ten four S two, three D ten four S one होता है, थ्री डी फोर होता है, ना कि three D ten three D four और four S two, three D nine और फोर एस टू। क्वेश्चन क्या है कि क्रोमियम और कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है three D five four S one और कॉपर का होता है three D ten four S one. लेकिन होना क्या चाहिए था three D four four S two और three D nine four S two, लेकिन ऐसा क्यों नहीं हुआ, ऐसा क्यों हुआ, उसके बारे में हमको बात करनी है। तो देखो, इसमें छोटा छोटी सी बात है बस, इसमें क्या बात है, देखो कोई भी तत्व है, कोई भी एलिमेंट है, उसमें आधे भरे हुए अर्धपूरित और पूर्ण पूरित, अर्धपूरित और पूर्ण पूरित जो ऑर्बिटल है वो स्थायी होते हैं। यानी कि ऑर्बिटल्स में, यानी कि d-block ऑर्बिटल्स की बात करें तो उनमें आधे भरे हुए कक्षक या पूरे भरे हुए कक्षक क्या होते हैं, सबसे ज़्यादा स्थायी होते हैं। तो हमारे पास क्रोमियम में यहाँ पे थ्री डी फोर इलेक्ट्रॉन जब होते हैं तो क्रोमियम भी सोचता है अगर मैं एक इलेक्ट्रॉन और ले लूं तो मैं ज़्यादा स्थायी हो जाऊंगा, तो इसलिए ये एस ब्लॉक वाले से एक इलेक्ट्रॉन ले लेता है और थ्री डी फाइव में चेंज हो जाता है। ऐसे ही यहाँ पे तो इसका सिंपल सा आंसर ये है कि यहाँ पर आधे भरे हुए और यहाँ पर पूरे भरे हुए ऑर्बिटल्स होते हैं, इसलिए ये स्थायी होते हैं। ठीक है, इसलिए इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये होता है, ना कि ये। ये क्वेश्चन है। ठीक है, अब आगे की बात करते हैं, आगे क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो हमारे पास जब हम श्रेणी में आगे बढ़ते हैं, स्कैंडियम, टाइटेनियम, वैनेडियम, क्रोमियम, याद तो हो ही गया होगा आपको इसकी सीरीज, ठीक है। तो scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, ferrous, cobalt, ferrous, cobalt, nickel, copper, zinc, ये आपको याद तो हो ही गया होगा, ठीक है। अब हम इसमें बात कर रहे हैं परमाणवीय आकार की। किसकी बात कर रहे हैं? परमाणवीय आकार की, इसके atomic size की हम बात कर रहे हैं। सीधी सी बात है, हमने पढ़ा है, हमने क्या पढ़ा है, हमने ये पढ़ा है किसी आवर्त में अगर हम लेफ्ट टू राइट जाएं, बाएं से दाएं जाएं, तो बाएं से दाएं जाने पर जो परमाणु है उनका जो साइज है, उनका जो आकार है वो छोटा होता जाता है। आपको पता है लेफ्ट टू अगर राइट जाएंगे तो उनका आकार क्या होगा, छोटा होता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे छोटा होता जाएगा, लेकिन यहाँ पे याद रखने वाली क्या बात है कि यहाँ पर जो आकार है पहले तो छोटा होता जाता है, पहले तो क्या होता है, छोटा होता जाता है, आकार क्या होता है, छोटा होता जाता है। और यहाँ पे बीच में क्या है, थोड़ा सा लगभग समान हो जाता है, आकार क्या हो जाता है, लगभग समान हो जाता है। और यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर थोड़ा सा आकार क्या होता है, लास्ट में जाके बड़ा हो जाता है। यहाँ पे क्या है, अनियमितता पाई जा रही है परमाणु आकार में। अब ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ, हमको वो बात करनी है, ठीक है। तो आपने अब तक ये देख लिया होगा, ठीक है। तो पहले तो आकार क्या होता है, यहाँ पे छोटा होता जाता है, फिर उसके बाद लगभग समान, और उसके बाद बड़ा होता जाता है। ऐसा क्यों होता है, ठीक है, इसकी बात करनी है। देखो हमारे पास किसी भी नाभिक का आकार या किसी भी परमाणु का आकार बड़ा है या छोटा है, वो दो चीजों पे भी डिपेंड करता है। कौन कौन सा है, एक तो नाभिकीय प्रभाव, एक तो नाभिकीय प्रभाव, ठीक है, और एक है परिरक्षण प्रभाव। अब ये नाभिकीय प्रभाव क्या है और परिरक्षण प्रभाव क्या है। नाभिकीय प्रभाव का मतलब है कि जो हमारे पास किसी परमाणु में नाभिक है, किसी परमाणु में नाभिक है, वो इलेक्ट्रॉनों को कितना आकर्षित कर पा रहा है, इसको हम बोलते हैं नाभिकीय प्रभाव या प्रभावी नाभिकीय आवेश। परमाणु के नाभिक में उपस्थित जो आवेश है, प्लस चार्ज है, वो इलेक्ट्रॉनों को कितना आकर्षित कर पा रहा है, उसको ही हम बोलते हैं प्रभावी नाभिकीय आवेश, ठीक है। और एक होता है परिरक्षण प्रभाव। परिरक्षण प्रभाव का क्या मतलब है कि किसी परमाणु में अंदर वाले जो इलेक्ट्रॉन हैं वो बाहर वाले इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, परिरक्षण प्रभाव। क्योंकि सीधी सी बात है, ये वाले इलेक्ट्रॉन है किसी और इलेक्ट्रॉनों को पास क्यों आने देंगे, और इलेक्ट्रॉन को पास आने नहीं देंगे, और और इलेक्ट्रॉन पास नहीं आएँगे तो यहाँ पे परिरक्षित नहीं हो पाएगा, ठीक है। इतनी सी सिंपल सी बात हमको याद रखनी है। अब देखो, जब हमारे पास प्रभावी नाभिकीय आवेश यानी कि नाभिक का प्रभाव ज्यादा है तो हमारे पास जो परमाणु आकार होगा, परमाणु आकार होगा क्या होगा, वो छोटा होगा। परमाणु आकार क्या होगा, छोटा होगा। और जब हमारे पास आ, परिरक्षण प्रभाव है तो नाभिक का आकार क्या होगा, बड़ा होगा। स्टार्टिंग में हमारे पास जो नाभिकीय प्रभाव है वो परिरक्षण प्रभाव से क्या होता है, ज्यादा होता है, इसलिए आकार क्या होता है, छोटा होने लग जाता है। आकार क्या होता है, छोटा होने लग जाता है। जब भी प्रभावी नाभिकीय आवेश ज्यादा होगा, आकार क्या होगा, छोटा होगा, साइज छोटा होगा। और जब हमारे पास परिरक्षण प्रभाव ज्यादा होगा तो आकार क्या होगा, बड़ा होगा, बिगर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहले क्या था, आकार, आकार यहाँ पे पहले तो आकार था बड़ा, फिर धीरे धीरे छोटा हुआ और यहाँ पे लगभग समान। बीच के तत्वों में लगभग समान होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्रभावी नाभिकीय आवेश और परिरक्षण प्रभाव जो है दोनों लगभग समान होते हैं। और यहाँ पे आकर आकार बड़ा क्यों जाता है? क्योंकि यहाँ पे परिरक्षण प्रभाव बढ़ जाता है, परिरक्षण प्रभाव बढ़ जाता है। परिरक्षण प्रभाव कब बढ़ेगा? जब इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ेगी। जब इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ेगी, सीधी सी बात है, इलेक्ट्रॉन बढ़ते जाते हैं। ये d-block है तो एक दो तीन चार पाँच, पहले हमारे पास क्या हो रहा है कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ रही है, जब तो हमारे पास परिरक्षण प्रभाव इतना नहीं है, लेकिन फिर अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या घट रही है। पहले तो हमारे पास अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ी और फिर हमारे पास अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या घटी घटी। इसलिए पहले हमारे पास प्रभावी नाभिकीय प्रभाव बढ़ता है, फिर उसके बाद क्या होता है, घटता चला जाता है। किसके कारण? इलेक्ट्रॉनों के युग्मित होने के कारण। इसलिए इसके आकार में इतनी असमानताएं पाई जाती है, अनियमितता पाई जाती है, ठीक है। d-block में आज के लिए इतना ही, बाकी के टॉपिक की हम कल बात करेंगे, क्योंकि आपको पता है साइड से आवाज आ रही है, डिस्टर्बेंस आ रहा है, ठीक है। धन्यवाद।